Photoshop के फर्स्ट क्लास में हम लोगों ने Photoshop को इंस्टॉल करना सीखा। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि Photoshop के अंदर कोई भी Photo को कैसे लाना है, Photo को अगर हम लोग एडिट कर रहे हैं तो एडिट करने के बाद Photoshop को सेव कैसे करना है, न्यू पेज क्या लेना है और कैसे लिया जाता है, ये तमाम बातें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। अगर आप Photoshop जीरो लेवल से एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि Photoshop को खोलना कैसे है। हम लोग तो Photoshop डाउनलोड कर लिए, अब Photoshop को हम लोग देखेंगे कि Photoshop को खोलना कैसे है। तो सबसे पहले आप इसको क्या कर सकते हैं, स्टार्ट बटन में क्लिक करके आप नॉर्मली सर्च कर सकते हैं Adobe Photoshop, या आप नॉर्मली Photo भी लिखेंगे तो वो देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको, जैसे कि आपको यहाँ पे Adobe Photoshop 7.0 देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ से भी खोल सकते हैं। या आपको अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर ऐसे नहीं खोलना है तो आप क्या कर सकते हैं कि ऑल प्रोग्राम में जाके, ऑल प्रोग्राम में जाके आपको एडोब में वाले फाइल में जाना है, ठीक है। यहाँ से ऑल प्रोग्राम में जाके एडोब वाले फाइल में जाना है और यहाँ से भी आप खोल सकते हैं। तो नॉर्मली इस पर डबल क्लिक करें और आपका Photoshop स्टार्ट होने लगेगा। ये स्टार्ट होने का कुछ इंटरफेस कुछ इस तरह से होता है कि हम लोग को थोड़ा सा वेटिंग करना पड़ेगा। आप ये इसका ओपनिंग प्रोसेस है, इसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो हम लोग वेट कर लेते हैं इसका ओपन होने का। जैसे ही आपका Photoshop ओपन हो जाएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक एक चीज़ का अपना अपना मतलब है और आपके सामने ये एक टूल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये टूल्स बहुत मायने रखता है Photoshop में। आपको जितना ज़्यादा टूल्स का नॉलेज होगा, जितना ज़्यादा टूल्स का आपको यूज़ समझ में आएगा, उसका यूज करिएगा, आपको उतना ज़्यादा Photoshop स्ट्रांग होगा और आपका उस पर ज़्यादा पकड़ होगा। तो टूल्स का बात हम लोग बाद में करेंगे, सबसे पहले हम लोग इसका इंटरफेस का बात कर लें। तो यहाँ पे टॉप में आपको कुछ मेन्यू देखने को मिल जाएगा, जिसमें फाइल, एडिट, इमेज, लेयर्स, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको नीचे ये ऑप्शंस मिलेगा एंड लास्ट में आपको कुछ नेविगेशन एंड इसके बाद कलर ग्रेडिंग का, हिस्ट्री का एंड लेयर्स का, ये सारा छोटा-छोटा आपके सामने डायलॉग बॉक्स बना हुआ रहेगा। तो ये क्यों है और ये अभी कोई भी एक्टिव नहीं है। ये एक्टिव कब होगा? तो ये एक्टिव जब होगा जब आपके सामने कोई Photo होगा, जब आप कोई Photo पे वर्क करने के दौरान ही ये सब एक्टिव होगा। तो हम लोग पहले लेयर समझेंगे कि लेयर क्या होता है। तो लेयर का मतलब होता है परत। परत का मतलब क्या हुआ, जैसे कि हम लोग का ये हमारा जो ये फिंगर है, तो फिंगर पे ये फिंगर डायरेक्ट फिंगर नहीं है, इस फिंगर पे पहले स्किन का लेयर है, फिर उसके बाद मांस का लेयर है, इस तरह से बनते बनते जाके फिर हड्डी है, ऐसे करके लेयर पाँच छः लेयर है ना। सेम इसी तरह से कोई भी Photo बनता है तो उस वो Photo डायरेक्ट नहीं होता है। मान लीजिए Photo के ऊपर में Photo आप ला रहे हैं तो वहाँ पे दो लेयर बन गया, Photo वन हमारा Photo लेयर वन हो जाएगा और Photo टू हमारा लेयर टू हो जाएगा।
तो सबसे पहले हम लोग कोई Photo को यहाँ पे लाते हैं। तो Photo लाने का दो तरीका है। आप यहाँ पे Photo लाने का दो तरीका है। सबसे पहला तरीका क्या है कि आप यहाँ फाइल पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप न्यू पे क्लिक करें या ओपन पे क्लिक करें। तो आप जैसे ही न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे न्यू पे क्लिक करने के बाद ये जो ऑप्शन आपके सामने आ रहा है, तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इस फाइल का क्या आप नाम रखना चाहते हैं। अगर आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी इसका नाम रख सकते हैं। अगर नहीं रखना है तो नहीं रख सकते हैं और रखना है तो रख सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे में यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेगा कि प्रेजेंट साइज, तो इसका क्या साइज लेना चाहते हैं, जो अभी जो नया पेज आएगा आपके सामने तो उस पेज का क्या साइज होगा। Photo का एक साइज होता है, Photo पेपर आता है जो Photo हम लोग को प्रिंट करके जो साइबर कैफे वाले देते हैं, तो उस Photo का साइज आता है कितना गुने बाई कितना। तो हम लोग यहाँ पे ए फोर आप लोग समझ रहे हैं कि जीरोक्स पेपर होता है, तो यहाँ पे ए फोर कर लेते हैं। एंड इसके बाद यहाँ से आपसे पिक्सल में पूछा जाएगा कि कितना पिक्सल। आरबीजी कलर का मतलब हुआ कि रेड ब्लू येलो करके ये मिक्सिंग कलर आएगा, आप जैसे भी रखना चाहे रख सकते हैं। तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसको डिटेल्स में समझेंगे कि ये सारे कलर से क्या मतलब है। And white background, colour background, transparent colour रखना है, कैसा रखना है, तो बैकग्राउंड कलर यहाँ से हम लोग कर लेते हैं एंड इसको ओके करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ए फोर साइज का पेज, न्यू पेज बन के रेडी हो चुका है। तो जैसे ही आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लोग एक न्यू पेज लिए तो हमारा यहाँ नेविगेशन एंड इसके बाद यहाँ पे हिस्ट्री, यहाँ पे आप शो कर रहा है हिस्ट्री भी है एंड इसके बाद लेयर वन पे कुछ आपको देखने को मिल रहा है। तो अब देख सकते हैं आप कि यहाँ पे लेयर और ये सारा ऑप्शंस हमारे सामने ओपन हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पे अब Photo लाना सीखते हैं। तो Photo लाने के लिए क्या है कि आप यहाँ पे ब्लैंक जगह पे डबल क्लिक करेंगे तो आपका Photo चला आएगा, या आप नॉर्मली फाइल पे क्लिक करें एंड इसके बाद ओपन पे क्लिक करें और जहां भी आपका कोई भी Photo है उस Photo को लाना है, आप नॉर्मली उस Photo पे क्लिक करें एंड ओपन करें, ये आपका Photo ऑन हो चुका है। अब आपको एक चीज़ फिर से आपको समझना है कि लेयर, जैसे हम लोगों ने पहले ये लिया तो लेयर हमारा वन है, ये लिए हमारा लेयर टू है। इस चीज़ को आप यहाँ नीचे में भी देख सकते हैं, हमारा लेयर वन ये है और ये लेयर हमारा टू है। तो इस तरह से ये हमारा लेयर है। अगर और भी ज़्यादा Photo आप लेंगे तो इसका क्या लेयर होगा, सो हम लोग भी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग यही देख रहे हैं कि हम लोग को Photo कैसे लाना है। अगर बाई चांस मान लीजिए ये Photo आपका बन के रेडी हो चुका है तो इसको सेव कैसे करना है, तो आप नॉर्मली फाइल पे क्लिक करें और यहाँ से आपको तो नॉर्मली आपको यहाँ फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एज पे क्लिक करना है। सेव एज पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिलेगा। जैसे ही इस ऑप्शन पे नीचे में आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने B M G, colour, Photoshop, Photoshop D S P, JPG, ये सब फॉर्मेट, PNG, ये सब फॉर्मेट पूछेगा आपसे। तो अगर आप Photo को, अगर आपका पासपोर्ट साइज Photo है और आप चाहते हैं कि ये बाद में Photoshop में ही खुले, तो आप आपको इसको नॉर्मली PSD, Photoshop PSDD में सेव कर ले। अगर आप चाहते हैं कि ये हमारा Photo बन जाए, इमेज बन जाए, तब आप इसको JPG या आप PNG में सेव करें। तो PNG में यहाँ पे हम लोग सेव कर लेते हैं, तो हमारा ये Photo सेव हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ये सारे टूल्स का यूज कैसे कैसे होता है, एक एक टूल्स का हम लोग यहाँ पे यूज करके देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो का आप इंतजार करें, तब तक के लिए धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।